ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी संगत जी। गुरुजी के परिवार, Guruji today blessings में आपका स्वागत है। परिवार का हिस्सा बनना चाहते हैं तो चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाले बड़े मंदिर वाले प्यारे से गुरुजी के सत्संग और ब्लेसिंग संगत जी आप तक पहुंच सकें। अपना सत्संग गुरुजी के इस प्यारे से चैनल पर अपलोड करवाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपना सत्संग ऑडियो या वीडियो किसी भी फॉर्मेट में हमें भेज सकते हैं। जय गुरुजी। संगत जी, आज का सत्संग बहुत प्यारा ब्लेस सत्संग है और आज के सत्संग में आपको गुरुजी के डुगरी मंदिर और बड़े मंदिर दोनों ही मंदिर से फुल ब्लेसिंग्स आप तक पहुंचने वाली हैं। अपनी झोलियां फैलाकर तैयार रखिए, जिसकी झोली जितनी बड़ी होगी उतनी ही ब्लेसिंग उसकी झोली में पड़ती चली जाएंगी। और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया गुरु जी की बहुत ही ब्लेस संगत है। ऋषिकेश से स्वाति आंटी जी ने, हाँ जी, ऋषिकेश से स्वाति आंटी जी ने सत्संग हमारे साथ शेयर किया। मैं दिल से उनका शुक्राना करता हूँ कि उन्होंने गुरु जी से आज्ञा लेकर गुरु जी के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग शेयर किया। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय गुरु जी।
जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी, जय गुरुजी संगत जी। मेरा नाम स्वाति है और मैं ऋषिकेश से हूँ। संगत जी, ये मेरा तीसरा सत्संग है। सत्संग शुरू करने से पहले गुरुजी का मंत्र जाप करते हैं। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। संगत जी, गुरुजी ने मुझे जून 2023 से अपने से जोड़ा है और इससे पहले मैंने अपने दो सत्संग शेयर किए हैं। एक्चुअली करीब दो हफ्ते पहले से ही मुझे सत्संग से मैसेजेस मिल रहे हैं कि अपना सत्संग शेयर कर, सत्संग शेयर कर, पर मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। बट फिर भी कंटिन्यूसली मैसेजेस मिलते जा रहे थे, मिलते जा रहे थे। तो मैंने दो चार दिन पहले गुरुजी को पूछा कि क्या गुरुजी ये मैसेज मेरे लिए है कि सच में मुझे सत्संग शेयर करना चाहिए? तो आंसर येस आया। पर उसके बाद भी मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी और आज फाइनली मेरे सामने जैसे कि एक वार्निंग जैसा एक सत्संग आया कि उसमें स्टार्टिंग में ही एक आंटी ने बोला था कि उन्होंने भी एक ऐसा सत्संग सुना जिसमें उन आंटी को गुरुजी से टेलीपैथी से मैसेज मिला था कि अगर तू बीमार है तो भी अपना सत्संग शेयर कर, इससे तेरी हीलिंग होगी। ये सुनते ही मैंने उसी समय वो सत्संग पॉज किया और अपना ये सत्संग करना स्टार्ट कर दिया।
संगत जी, अक्टूबर 2023 के एंड से ही मुझे गुरुजी के मैसेजेस आना स्टार्ट हो चुके थे कि मैं तुझे डुगरी मंदिर बुलाऊंगा। बार बार मैसेजेस मिलने लगे, पर उस टाइम सिचुएशन कुछ ऐसी थी कि मैं 11 दिन का एक वर्कशॉप कंडक्ट कर रही थी जो अराउंड थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर को ख़त्म हो रहा था और सेवेंथ को मेरा पुणे का बुकिंग था। मुझे डूगरी मंदिर के रिगार्डिंग इतना कुछ पता नहीं था कि वो कब ओपन रहता है। मैंने गुरुजी को अरदास की, गुरुजी मेरे पास सिर्फ पाँच दिन हैं, इन पाँच दिनों में अगर आप मुझे बुलाना चाहते हैं तो मैं आने के लिए रेडी हूँ। फिर मैंने लुधियाना के एक मेरी स्टूडेंट आंटी को कॉल किया जो एक बार डूगरी मंदिर होके आई थी। तो उन्होंने बताया कि मैम महीने के सिर्फ फर्स्ट संडे को ही मंदिर खुला होता है। तो उनसे बात करते करते मैंने सोचा चलो कैलेंडर देख लेते हैं कि कब आ रहा है फर्स्ट संडे, और देखा तो फिफ्थ को ही संडे था। मैं समझ गई कि यही गुरुजी की मर्ज़ी है कि मैं अभी डुगरी आऊँ। तो मैं अपने उन स्टूडेंट आंटी के साथ डुगरी मंदिर पहुँची पाँच तारीख को सुबह करीब सात बजे। वहाँ जाके हम पहले पंडाल में चेयर पे बैठे और वहाँ मेरे साथ कुछ अलग चीज़ें हुई। संगत जी, हमारे साथ जो कुछ भी होता है उसके पीछे गुरुजी का कोई मकसद होता है। तो हुआ ये कि जिस चेयर पे मैं बैठी थी तो पंद्रह बीस मिनट के बाद मुझे पता चला कि मेरी राइट साइड, मतलब मेरी राइट साइड की जैकेट पूरी तरह से भीग चुकी है। ऊपर देखा तो राइट हैंड पे ऊपर से पानी की बूंदें टपक रही थी और जैकेट एकदम मोटा था तो समझ नहीं आया मुझे जल्दी, पर तब तक राइट साइड जैसे पूरी ही भीग चुकी थी और उस समय वहाँ बहुत ठंड थी, ऊपर से जैकेट भी गीला हो गया था तो और ठंड। मैं समझ गई कि गुरुजी ने इस सब से मेरा कोई कर्मा काटना था। फिर उसके बाद थोड़ी देर हम वैसे ही बैठे रहे और करीब आधे घंटे बाद हमें वहाँ से अंदर मंदिर जाने के लिए बोला गया। चलते चलते मैंने नोटिस किया कि मेरे गले में ब्लूटूथ ईयरफोन्स थे, उसमें से एक ईयरफोन का रबर बड गुम हो चुका था और वो बड ऐसे था कि सिर्फ वही मेरे कान में कंफर्टेबल था, बाकी एक भी मेरे कान में फिट नहीं हो रहा था। तो इसीलिए वो जो ईयरबड था वो जैसे कि you know एक ज़रूरी बन चुका था मेरे लिए, बट वो गुम हो गया।
तो थोड़ा सा मन में आया कि यार ऐसा नहीं होना चाहिए था। पर अगले ही पल मैं अवेयर हो गई और समझी ये सब गुरुजी ही करवा रहे हैं। फिर वहाँ मैंने अपनी फ्री will Guruji को दे दी कि गुरुजी इससे अगर आप मेरा कोई कर्मा काट रहे हैं तो ये बचा हुआ ईयरबड भी यहीं पे गुम हो जाए। और सच में संगत जी कुछ टाइम बाद दूसरा भी ईयरबड गुम हो गया। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी, हमें किसी भी चीज़ से इस संसार में अटैचमेंट नहीं रखनी चाहिए। और ये तो इतने से ईयरबड थे। गुरुजी ने कर्मा काटने के साथ साथ ये भी सीख दे दी। फिर वहाँ से दर्शन करके लंगर प्रसाद लिया और हम वापस लौटे। फिर नेक्स्ट डे मैं दिवाली के लिए पूना चली गई। तो दिवाली से पहले से गुरुजी का मैसेज मिला कि दिवाली के दिन छोटी बच्चियों ਨੂੰ मिठाई खिला देना। पर दिवाली की गड़बड़ में मैं भूल गई। फिर गुरुजी का दो तीन बार मैसेज मिला था कि घर के मेन डोर पे ग्रीन कलर का शुभ लाभ लगा। तो वो लेने के लिए एक शाम को, मतलब दिवाली के दो तीन दिन बाद, मैं और आई हम मार्केट गए। तो रास्ते में चलते चलते वहाँ छोटी बच्चियाँ खेल रही थी, करीब आठ से नौ बच्चियाँ थी वहाँ पे। और उनको देख के झट से मुझे याद आया और मैंने आई को कहा कि आई मैं भूल गई, गुरुजी ने मुझे मैसेज दिया था कि दिवाली के दिन छोटी बच्चियों को मिठाई खिला। तो मैंने कहा ठीक है चलो आज खिला देते हैं। तो जो हम शुभ लाभ का स्टिकर लेने गए थे वो वहाँ पे कहीं पर भी नहीं मिला। पर लौटते टाइम मैंने एक मिठाई की दुकान से मोतीचूर के लड्डू ले लिए और रास्ते में वो बच्चियाँ खेल रही थी तो उनको बुलाया। तो वो सब आई, पर लड्डू लेने के लिए कोई तैयार नहीं था। हालांकि ये बहुत अच्छी बात है, छोटे बच्चों को you know किसी अजनबी से कुछ लेना नहीं चाहिए। मैंने एक दो बार उनको बोला तो वो जैसे डाउट में थी। तो फिर मैंने सोचा कि ठीक है कोई बात नहीं, और जो लड्डू का पोर्शन मेरे हाथ में था मैंने खुद खा लिया और हम आगे चलने लगे। मैंने सोचा ठीक है जैसे गुरुजी की मर्ज़ी। और हम चलते चलते बहुत आगे तक चले गए, बहुत आगे तक। तो अचानक से सारी बच्चियां दौड़ के हमारे सामने आई और हाथ आगे किया लड्डू के लिए। और आई बोलती है देख इतने दूर तक वो आगे दौड़ के चली आई। फिर मैंने उन सबको लड्डू बांटे और हम चलते हुए और आगे चले आए। तो उन बच्चियों के साथ जो छोटे छोटे बच्चे खेल रहे थे वो भी उन बच्चियों के पीछे पीछे दौड़ के आए और उन्होंने भी लड्डू के लिए हाथ आगे बढ़ाए। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।
संगत जी, हम निकले तो थे वो शुभ लाभ का स्टिकर लेने के लिए, वो तो मिला ही नहीं, पर ये जो मैसेज पेंडिंग पड़ा था, जो मैं भूल चुकी थी, गुरुजी ने वो करवाया। गुरुजी को सब पता है कि किस समय हमसे क्या काम करवाना है। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। फिर कुछ दिन बाद मैसेज मिला कि आज मैं तेरे घर चाय पीने आऊँगा, किस रूप में चाहूँगा मैंने पहचान ले। और वैसे तो हमारे घर कोई आता नहीं है, वहाँ हमारी किसी से पहचान भी नहीं है। पर उस दिन क्या हुआ कि करीब दोपहर के साढ़े बारह बजे के आसपास बेल बजी। मैं बेल सुन के खुश हो गई। पहला ख्याल मन में आया कि गुरुजी आए। आई ने दरवाज़ा खोला तो पापा थे जो दो तीन दिन के लिए बुआ के पास गए थे। हम लोग लंच के लिए ही बैठ रहे थे, तो आई ने उनको लंच के लिए पूछा तो बोलते हैं नहीं। तो फिर मैंने पूछा चाय पियोगे? तो बोलते हैं हाँ, मैं चाय पीऊँगा, खाना खाने का मन नहीं है। फिर मैंने उनको चाय बना के दी। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी, डूगरी मंदिर जाने से पहले से ही बड़े मंदिर के मैसेजेस आ रहे थे और दिवाली के बाद तो और ज़्यादा आने लगे। फिर करीब 22 नवंबर के आसपास मैं ऋषिकेश वापस आ गई और बड़े मंदिर के मैसेजेस मिलना चल ही रहा था। तो उस समय मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। संगत जी, पिछले करीब डेढ़ महीने से मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। तो एक बार मैंने गुरुजी से पूछा कि गुरुजी, इतने मैसेजेस दे रहे हैं आप बड़े मंदिर आने के, तो कब आना है बता देना, मैं वैसे बुकिंग करूँगी। तो संगत जी, ये पूछने के करीब दो तीन घंटे बाद ही मैसेज सामने आया कि बड़े मंदिर आने की तैयारी शुरू कर दी, सात तारीख नू ज़्यादा टाइम नहीं बचा। मैं समझ गई कि गुरुजी चाहते हैं कि मैं सात तारीख को बड़े मंदिर आऊँ। मैं उस समय ज़्यादा बीमार थी और वीकनेस भी ज़्यादा था, पर गुरुजी ने सारा कुछ अच्छे से अरेंज करा दिया था। ये मेरा बड़े मंदिर सेकंड टाइम जाना था। इस समय भी आंखों में आंसू आ रहे थे, स्पेशली झूले से लेकर समाधि तक तो बहुत ही ज़्यादा मैं रोई। फिर वहाँ बाहर बैठने का मौका मिला, चाय प्रसाद मिला, फिर दर्शन करके लंगर प्रसाद मिला। और इस टाइम लंगर प्रसाद में मेरे साथ तीनों भी जेंट्स थे।
पता नहीं गुरुजी का क्या रीज़न था इसके पीछे। गुरुजी की मर्जी समझ के मैंने लंगर प्रसाद ग्रहण किया। फिर वहाँ से गुरुजी का चरण स्वरूप भी मिला। और हाँ, बड़े मंदिर जाने से तीन चार दिन पहले से ही मैसेज स्टार्ट हुए थे कि मैं तेरे घर आ रहा हूँ, फूलों से मेरा स्वागत कर और मुझे मटर पनीर खिला। और यहाँ और एक बात मैं भूल गई कि स्टेशन से मैंने ओला से ऑटो किया था, तो रास्ते में मेरे मन में आया था कि रिटर्न का भी मैं इसी ऑटो वाले से पूछूं। फिर मैंने कंट्रोल छोड़ के गुरुजी को सरेंडर किया और उनको बोला कि मैं पूछूंगी नहीं, अगर ऑटो वाला खुद से बोला तो मैं समझूंगी कि गुरुजी आप यही चाहते हैं। और जैसे ही मंदिर पहुँचे, ऑटो वाला बोला, मैडम जब आपको वापस जाना होगा मुझे बोल देना, वैसे भी यहाँ से मुझे सवारी नहीं मिलेगी। मैंने पूछा, भैया कितने पैसे लोगे? तो बोला, जितने आते समय हुए उतने ही दे देना मैडम। और संगत जी, मुझे दर्शन करके वापस आने में करीब डेढ़ घंटा लगा, तब तक वो रुका रहा और उसने अच्छे से साढ़े नौ के आसपास मुझे स्टेशन पहुंचाया। संगत जी, उसने वेटिंग चार्जेस भी नहीं लिए। जय गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। और वहाँ से वापस आने के दो चार दिन बाद ही एक सत्संग में एक आंटी बता रही थी कि जब हम किसी भी सत्संग या बड़े मंदिर जाते हैं तो हमारे जाने से लेकर वापस आने तक की सारी जिम्मेदारी गुरुजी खुद उठाते हैं, जो मैंने अनुभव किया था। और उस समय मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी। जय गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। संगत जी, बड़े मंदिर से वापस आते टाइम ऑटो में मैंने गुरुजी से अरदास की थी कि गुरुजी ऋषिकेश में अगर कहीं सत्संग होते हों तो मुझे वहाँ जोड़ देना। तो वापस आने के बाद नेक्स्ट डे मैं चरण स्वरूप को फ्रेम कराने के लिए मार्केट गई, तो वहाँ एक दुकान में मुझे गुरुजी का स्वरूप दिखा। मैंने उन अंकल को सत्संग के बारे में पूछा तो उन्होंने कहीं से पूछ के दो नंबर दिए, जहाँ रोज़ शाम को चार से पाँच सत्संग होता है और थर्सडे और संडे को रात में सात से नौ सत्संग होता है। तो बहुत खुश हुई। नेक्स्ट डे मैं शाम को सत्संग में गई। आंटी जी ने मुझे बिल्कुल सामने गुरुजी के पास बिठाया। वहाँ ध्यान में बैठी, वहाँ भी आंसू आ रहे थे, गुरुजी की प्रेजेंस महसूस हो रही थी। वहाँ चाय प्रसाद, समोसा प्रसाद मिला।
और थोड़े टाइम बाद उन आंटी जी ने पूछा कि आपको गुरुजी की ब्लेसिंग्स चाहिए? मैंने कहा जो आपको लगे आंटी वो दे देना। बोलते हैं नहीं ऐसा नहीं, आपको जो चाहिए वो बोल दीजिए। फिर मैंने ब्रेसलेट और लॉकेट स्वरूप बोला, उन्होंने ला के दिया। मैं बहुत ही ग्रेटफुल फील कर रही थी गुरुजी के इस आशीर्वाद के लिए। जय गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरुपा। फिर नेक्स्ट डे संडे को बड़े सत्संग में गई। संगत जी दोनों समय बहुत ही गहरा ध्यान लगा और इस दिन एक आंटी जी ने मुझे बुलाया। मैं गई तो उन्होंने मुझे और एक आंटी को बोला, आपको गुरुजी को भोग लगाना है। मैं थोड़ी सी सहम गई क्योंकि मुझे कुछ रिचुअल पता नहीं था, क्या करना है, कैसे करना है, कुछ भूल तो ना हो जाए, है ना। फिर उन्होंने बताया क्या करना है। फिर हम दोनों ने जाके गुरुजी को उस दिन भोग लगाया। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। फिर उस दिन सुबह मैंने भी गुरुजी के स्वागत में अपने यहाँ सत्संग किया। गुरुजी ने मटर पनीर खिलाने के लिए बोला था तो वो बना के भोग लगाया। इस दौरान मैंने घर में ही अकेले तीन चार सत्संग किए। हालांकि तबीयत मेरी तभी भी ठीक नहीं थी। और फिर उसके बाद तो और भी ज़्यादा तकलीफ़ बढ़ने लगी। रात में लेट भी नहीं पाती थी, उठ के बैठना पड़ता था, बेचैनी बहुत ज़्यादा थी। गुरुजी से अरदास करती थी और गुरुजी के मैसेजेस आते थे कि कोई बहुत बड़ा कष्ट था जो छोटे में काट रहा हूँ। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। संगत जी इसी दौरान कभी कभार गुरुजी से नाराज़ भी हुई, गुस्सा भी हुई, क्योंकि इतनी तकलीफ़ में you know बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ हो जाती थी और फिर गुरुजी से माफ़ी मांग लेती थी। फिर उसी दौरान गुरुजी ने तीन चार बार ड्रीम दर्शन दिए। बालकनी में भी तितली और कबूतर के रूप में भी दर्शन दिए। संगत जी बड़े मंदिर जाने से पहले से ही मुझे शहद वर्षा के मैसेजेस आ रहे थे। मैं डाउट में थी, मेरे यहाँ कैसे हो सकती है शहद वर्षा। तो संगत जी उसके करीब एक हफ्ते बाद ही मुझे ड्रीम आया कि मैं गुरुजी का स्वरूप सीने से लगाए हुए भाग रही हूँ और दो तीन लोग मेरे पीछे पड़े हैं जैसे मुझे मारने के लिए। फिर एक जगह जाके मैं खड़ी हो जाती हूँ और गुरुजी के स्वरूप को देखती हूँ तो उसमें से शहद वर्षा हो रही होती है। जय गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरुजी, अनंतम शुक्राना।
उस ड्रीम के कुछ दिन बाद अमृत वर्षा के मैसेज मिलने लगे और एक दिन फिर से ड्रीम आया कि मैं गुरुजी के स्वरूप को सीने से लगाए बैठी हूँ और जब मैं उनके स्वरूप की तरफ देखती हूँ तो उनकी राइट आईब्रो की जगह बड़ी सी पानी की बूंद दिखाई देती है, जिसे अमृत वर्षा हो रही है उनके स्वरूप से। जय गुरुजी, अनंतम अनंतम शुक्राना मेरे गुरुपा, अनंतम शुक्राना। संगत जी, हमारी छोटी छोटी चीज़ों का भी ख्याल गुरुजी रखते हैं। एक दिन मेरा चॉकलेट केक खाने का बड़ा मन कर रहा था, तो मैंने स्विगी से ट्रफल केक ऑर्डर किया। तो ऑर्डर करने के तुरंत बाद ही रेस्टोरेंट से कॉल आया कि truffle cake out of stock हो चुका है, आप अल्टरनेट चॉइस अपना दे सकते हैं। पर मुझे तो वही खाना था। सो कस्टमर केयर से बात करके मैंने ऑर्डर कैंसिल किया, तो उसी समय रिफंड आया। फिर मैंने दूसरी जगह से ऑर्डर किया। तो संगत जी, जब वो केक आया तो उसके बॉक्स पे बड़ी बड़ी पीकॉक्स की फीदर्स के डिज़ाइन थे। जय गुरु जी, अनंतम शुक्राना मेरे गुरुपा, अनंतम शुक्राना। गुरु जी हमेशा हमारे साथ रहते हैं, हमेशा हमारा ख्याल रखते हैं, उतना जितना शायद ही इस दुनिया में हमारा कोई रखता होगा। कहते हैं ना, ये दुनियावी रिश्ते, सारी चीज़ें सब माया है, सब टेम्प्ररी है, सिर्फ ईश्वर शाश्वत है, गुरुजी शाश्वत है। सत्य की राह ही ईश्वर की राह है। बस गुरुजी की छत्र छाया में बने रहे, उनका हर एक गाइडेंस फॉलो करते रहें, उनके प्रति दिल से सरेंडर रहें, फिर देखें वो आपका बेड़ा कब पार लगा देंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। अब मैं अपने सत्संग को यहीं पे विराम देती हूँ। सत्संग सुनाने में मुझसे अगर कोई गलती हुई हो तो मुझे माफ़ कर देना। जय गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी, अंतरात्मा से शुक्राना मेरे गुरु पा, अनंतम शुक्राना।